हेलो विद्यार्थियों नमस्कार। जैसे कि आप सभी को पता है सामाजिक विज्ञान का लास्ट पेपर आपका रहेगा और दोस्तों यहाँ पर मैं सामाजिक विज्ञान के अर्धवार्षिक परीक्षा के लिए जो ज़बरदस्त क्वेश्चन बताने वाला हूँ इनको अपनी कॉपी में नोट कर लीजिएगा। पिचहत्तर नंबर का आपका पेपर रहेगा। अर्धवार्षिक परीक्षा 2022-23 कक्षा नवीं विषय सामाजिक विज्ञान, समय आपको तीन घंटे मिलने वाले हैं। तीस ऑब्जेक्टिव मिलेंगे, दो नंबर के, तीन नंबर के, चार नंबर के क्वेश्चन आपको मिलने वाले हैं। तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर जरूर देखिएगा और अपनी कॉपी में इन प्रश्नों को नोट कर लीजिएगा, क्योंकि इससे बाहर एक भी क्वेश्चन आपका जाने वाला नहीं है। विद्यार्थियों यहाँ पर सभी ध्यान दीजिएगा, जो क्वेश्चन आपको बताया जा रहा है ये क्वेश्चन यदि आपने पहले पढ़े हैं तो कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा और नहीं पढ़े हैं तो भी बताइएगा कि ऐसे क्वेश्चन हमने पहले कभी नहीं पढ़े, क्योंकि दोस्तों ये ऐसे क्वेश्चन है हर बार पेपर में पूछे गए हैं, क्या आप लोगों को याद है या नहीं है तो ज़रूर बताइएगा। साथ ही जितने भी कक्षा नवी वाले दोस्त जुड़ रहे हैं, यदि आप चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आगे भी इसी प्रकार आपको वीडियो मिलते रहे। दोस्तों मैं बताना चाहूँगा आप लोगों को, जितने भी दोस्त हमारे class 9th वाले जुड़ रहे हैं, अपने दोस्तों को एक बार आप शेयर कर दीजिएगा, उनको भी बता दीजिएगा कि यहाँ से प्रश्न जरूर पेपर में देखने को मिलेंगे, क्वेश्चन एक भी बाहर नहीं जाना चाहिए। चलिए विद्यार्थियों हम स्टार्ट करते हैं बिना देर किए। एक एक प्रश्न को नोट कर लीजिएगा और याद कर लीजिएगा। आठ तारीख को आपका पेपर रहेगा और पेपर में एक भी क्वेश्चन बाहर नहीं जाना चाहिए। चलिए तो बिना देर किए हम स्टार्ट करते हैं। ये जो क्वेश्चन आपको दिख रहे हैं ये कई बार परीक्षा में पूछे गए हैं दोस्तों, तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा क्या आपने प्रश्नों को पहले पढ़ा है या आपने जहाँ पर भी आप स्कूल जाते हैं या कोचिंग जाते हैं जहाँ पर भी आप लोगों ने स्टडी करी है क्या वहाँ पर ये क्वेश्चन पढ़ाए गए हैं, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। द्वितीय इंटरनेशनल का संबंध था, तो दूसरा जो इंटरनेशनल था दोस्तों उसका किससे संबंध था ये आपको बताना है। तो इसका जो संबंध था दोस्तों वो था समाजवाद से, समाजवाद से उसका संबंध था। क्वेश्चन नंबर दूसरा, कौन सा व्यक्ति रूस की जरीना का सलाहकार था जिसने राजतंत्र को बदनाम किया? तो इसका राइट आंसर आप दोस्तों लगा लेंगे, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा रासपुतिन। रासपुतिन आपका करेक्ट आंसर इसमें हो जाएगा। अपने हाथ में एक कॉपी और एक पेन ले लीजिए और इन प्रश्नों को आपको नोट करते चलना है। दोस्तों क्वेश्चन नंबर तीसरा है आपका, रूसी साम्राज्य में मुस्लिम धर्म सुधारक कहलाते हैं। देखिए रूसी साम्राज्य में मुस्लिम धर्म के जो सुधारक थे दोस्तों वो कौन थे ये आपको बताना है। तो थर्ड वाला जो क्वेश्चन है इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा जरदिस्त, मतलब इसको जदीद नाम से भी जाना जाता है। तो आप नोट इस क्वेश्चन को जरूर करिएगा। क्वेश्चन नंबर फोर्थ वाला, रूस में राजशाही का पतन हुआ। तो रूस में जो राजशाही होती है ना उसका पतन हुआ, कब समाप्त हो चुकी थी? तो ये हो हुई थी दोस्तों 1917 में। छाप लीजिएगा इस क्वेश्चन को, बहुत ही बहुत ही महत्वपूर्ण है आने वाली अर्धवार्षिक परीक्षा के लिए। लास्ट पेपर आपका सामाजिक विज्ञान का रहेगा। जिन दोस्तों ने अभी तक वीडियो को शेयर नहीं करा अपने दोस्तों को जरूर शेयर करिएगा। कल चलिए क्वेश्चन देखते हैं हम पांचवा, प्रथम विश्व युद्ध कब लड़ा गया था? आप सभी दोस्त जानते हैं प्रथम युद्ध विश्व युद्ध कब लड़ा गया था? तो ये लड़ा गया था दोस्तों 1915 से 1918, 1900 मतलब 14 से मान के चले, 14-15 से, तो 15 से 14 तक ये लड़ा गया था। आगे हम बात करेंगे रॉबर्ट ओवन समाजवादी था। तो रॉबर्ट जो ओवन था ना दोस्तों, ये आपका था अंग्रेज। कौन था? अंग्रेज था। अगला क्वेश्चन आपका, ऐसे लोग जो परिवर्तनों का विरोध करते हैं कहलाते हैं। वे लोग जो कुछ ही कुछ प्रकार के क्या होते हैं, परिवर्तन होते हैं और उसका क्या करते हैं, विरोध करते हैं, तो दोस्तों उन्हें क्या कहते हैं? तो उन्हें हम कहते हैं दोस्तों, इसका राइट आंसर आप लगाइएगा, राष्ट्रवादी। क्या कहते हैं उनको? राष्ट्रवादी उनको कहा जाता है। सॉरी, यहाँ पर ध्यान रखिएगा, रूढ़िवादी। रूढ़िवादी आपका करेक्ट आंसर इसमें होगा, ना कि राष्ट्रवादी। रूढ़िवादी आपका इसमें करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन हमारा है आठवां, किस देश की पार्लियामेंट को ड्यूमा कहा जाता है? तो ये ड्यूमा किस पार्लियामेंट को कहा जाता है, किस देश की पार्लियामेंट को कहा जाता है दोस्तों? तो इसमें आपका जो करेक्ट आंसर होगा वो कहा जाता है रूस की, रूस देश की जो पार्लियामेंट होती है उसे ड्यूमा कहा जाता है। छाप कर रखिएगा, क्वेश्चन जबरदस्त है, most important, very very important है अर्धवार्षिक परीक्षा के लिए। अगला क्वेश्चन है साथियों आपका, आरोरा क्या था? आरोरा क्या था दोस्तों? तो क्वेश्चन नंबर 9, इसमें आपको बताना है आरोरा क्या था। तो ये आरोरा जो था दोस्तों, ये था युद्धपोत। और क्वेश्चन नंबर दसवां, वोल वोल्शेविक पार्टी का नेता कौन था? तो वोल्शेविक पार्टी का जो नेता था दोस्तों वो था आपका लेनिन। लेनिन वोल्शेविक पार्टी का नेता था। और 1917 ईस्वी की रूसी क्रांति का आरंभ कहाँ से हुआ? कमेंट बॉक्स में सभी मैं आप लोगों का इंतजार कर रहा हूँ, आप सभी इसका आंसर बताइए, इसका आंसर क्या होगा। उसके बाद आपको करेक्ट आंसर भी यहाँ पर बता दिया जाएगा। तो दोस्तों बिल्कुल इसका करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा दोस्तों पेत्रोग्राद। पेत्रोग्राद 1917 ईस्वी की रूसी क्रांति का आरंभ हुआ था यहाँ से। अगला क्वेश्चन रिक्त स्थान के रूप में आप देखेंगे। क्वेश्चन सारे के सारे जो देखने को आप मिल रहे हैं, आंसर भी आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगे। जितने भी दोस्त कक्षा नवी वाले जुड़ रहे हैं, अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा, क्योंकि अन्य सब्जेक्ट के वीडियो और आगे भी अन्य परीक्षाओं के वीडियो आपको इसी प्रकार मिलते रहेंगे। तो क्वेश्चन नंबर पहला देखेंगे, जार निकोल्स द्वितीय में रूस के राज सिंहासन पर आसीन हुआ। कब हुआ? तो यहाँ पर आप इसमें लिखिएगा 1894 ईस्वी, ठीक है, आप लिख लीजिएगा। अगला क्वेश्चन है, बोल्शेविक क्रांति के फलस्वरूप रूस में का जन्म हुआ। तो रूस में किसका जन्म हुआ दोस्तों? तो इसमें आपका आ जाएगा दूसरे वाले में मजदूर का क्या हुआ, जन्म हुआ। दूसरे वाले में मजदूर लिखेंगे। तीसरा वाला है तो तीसरे वाले में पहले लिख लीजिए आप लेनिन। लेनिन को बोल्शेविक क्रांति का नायक कहा जाता है। लेनिन, ले और नीन, लेनिन ऐसे लिखेंगे, है ना। अगला क्वेश्चन आप देखेंगे फोर्थ वाला, रूस की 1905 ईस्वी को क्रांति का प्रारंभ शहर से हुआ। कौन से शहर से हुआ था? तो दोस्तों ये हुआ था आपका रूस की 1905 ईस्वी की क्रांति का प्रारंभ। ये हुआ था दोस्तों श्रमिक हड़ताल शहर से। अगला क्वेश्चन आपका पांचवा, कार्ल मार्क्स ने नामक ग्रंथ की रचना की। तो दास कैपिटल नामक ग्रंथ की रचना की। दास कैपिटल, दास कैपिटल नामक ग्रंथ की रचना की। अगला क्वेश्चन है, रूस के राष्ट्रीय झंडे का रंग लाल। रूस के राष्ट्रीय झंडे का रंग कैसा है? लाल। और अगला है, जो निजी संपत्ति का विरोध करते हैं कहलाते हैं, तो वो के दोस्तों वो कहलाते हैं समाजवादी। क्या कहलाते हैं? समाजवादी। ये यहाँ पर लिखा हुआ आपको दिखाई दे रहा है, समाजवादी लिख लीजिएगा क्वेश्चन नंबर सात में। और आठ में सेंट पीटर्स वर्ग का नाम बदलकर किया गया, तो इसको किया गया दोस्तों पेत्रोग्राद। यहाँ पर लिख रहा हूं मैं पेत्रोग्राद, पेत्रोग्राद किया गया। अगला क्वेश्चन है, सभी क्वेश्चनों को नोट जरूर करिएगा और याद करके जरूर जाइएगा इन प्रश्नों को। अगला क्वेश्चन था, 1914 ईस्वी में दो गठबंधनों के बीच युद्ध छिड़ गया। यूरोपी, यूरोपी, यूरोपी गठबंधनों के बीच क्या छिड़ गया था? युद्ध। और कब छिड़ा था? 1914 ईस्वी में। क्वेश्चन नंबर दसवां, कॉमिंटर्न, कॉमिंटर्न का गठन वर्ष में हुआ, तो ये हुआ दो मार्च, दो मार्च नाइनटीन नाइनटीन। तो गुन दो मार्च उन्नीस सौ उन्नीस में आप ये जो था कॉमिंटर्न का गठन किया गया था। क्वेश्चन नंबर लास्ट है, 1904 ईस्वी में हुए रूस जापान युद्ध में को पराजय मिली, तो किसको? रूस को क्या मिली थी? पराजय मिली थी। अब यहाँ पर मैं आप लोगों को बता देता हूँ, जितने भी स्टूडेंट्स हमारे class 9th वाले जुड़ रहे हैं, पहले क्वेश्चन के आंसर आपको बता दिए, दूसरे के भी बता दिए, तीसरा, तीसरा वाला क्वेश्चन जो है आपका ये एक शब्द एक वाक्य में उत्तर है। तो इसके आंसर अभी आपको हम बता बता रहे हैं, ठीक है। उससे पहले हम यहाँ पर क्या देख लेते हैं, कुछ सत्याफत्य हैं, ये जोड़ी है, जोड़ी भी अभी आपको देखने को मिल जाएगी, पर उससे पहले आप क्या देख लें, सत्याफत्य को देख लो। पहला है सन 1917 में रूस से बोल्शेविक क्रांति हुई, तो इसमें आप लिखेंगे सत्य। 1920 ईस्वी में तक रूसी साम्राज्य के अधिकारी पद बोल्शेविक शासन स्थापित हो गया, सत्य लगा लीजिए। और उन्नीस सौ अठारह ईस्वी में रूस से ग्रेगरियन कैलेंडर प्रारंभ किया गया, तो बिल्कुल ये भी सत्य है। चौथा वाला देखिए, रूस में छोटे किसानों को कुलक कहा जाता है, बिल्कुल कहा जाता है, पढ़ाया था ये, कई बार पढ़ा है, जो छोटे किसान हैं उनको कुलक कहा जाता है, फोर्थ वाला सत्य। और फिफ्थ वाला देखिए, रूस की संसद को ड्यूमा कहा जाता है, तो बिल्कुल पार्लियामेंट को क्या कहा जाता है, ड्यूमा कहा जाता है, बिल्कुल सही बात है, सत्य लगा दीजिए। और समाजवादी निजी संपत्ति का विरोध नहीं करते हैं, तो असत्य करते हैं ना, ये तो संपत्ति का विरोध कौन करते हैं, समाजवादी लोग ही तो करते हैं, तो ये असत्य हो जाएगा। और यहाँ पर कह रहा है नहीं करते हैं, तो वाक्य गलत है ना, करते हैं। क्वेश्चन नंबर आठ, क्वेश्चन नंबर अब देखेंगे हम सात, जार निकोल्स लोकतांत्रिक शासक था, तो असत्य नहीं था। उन्नीस सौ चौदह ईस्वी में रूस पर जार निकोल्स का शासन था, तो ये सत्य है। और रूस में सामूहिक खेती को खोलकोच कहा जाता है, सत्य। और लेनिन के बाद, लेनिन के बाद स्टालिन शासक बना, तो ये भी बात सत्य है। तो दोस्तों ये हमने क्वेश्चन नंबर एक से लेकर पाँच तक के क्वेश्चनों को जाना है, और जो क्वेश्चन हमारे जोड़ी वगैरह जो बच गई है वो आपको टेलीग्राम चैनल पर हम पीडीएफ ये पूरा का पूरा डाल रहे हैं आंसर सहित। इसके आंसर नीचे हैं, नीचे जाइएगा, इसके सारे आंसर मिल जाएंगे। तो टेलीग्राम चैनल जो हमारा है उसके लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में दे रखी है, डिस्क्रिप्शन डिस्क्रिप्शन में इसके लिंक नीचे है, उस पर जाइए और टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिए। वहाँ पर तमाम प्रकार के वीडियोस, पीडीएफ आपको वहाँ पर प्राप्त होते रहते हैं। हमेशा अन्य परीक्षाओं के वीडियो भी आपको वहाँ पर मिलते रहेंगे और अन्य सब्जेक्ट के पीडीएफ भी आपको मिलते रहेंगे। तो टेलीग्राम को भी जरूर ज्वाइन कीजिएगा, डिस्क्रिप्शन में लिंक दी हुई है। धन्यवाद।